ओम श्री गणेशाय नमः। नमः संस्कृताय। गजाननं भूतगणादिसेवितं कपित्थजम्बूफलचारुभक्षणम् उमासुतं शोकविनाशकारकं नमामि विघ्नेश्वरपादपङ्कजम्। या कुन्देन्दुतुषारहार धवलाया शुभ्रवस्त्रावृता या वीणावरदण्डमण्डितकराया श्वेतपद्मासना या ब्रह्माच्युतशङ्करः प्रभृतिभिर्देवैः सदा वन्दिता सा मां पातु सरस्वती भगवती निःशेषजाड्यापहा। शुक्लां ब्रह्मविचारसार परमां माद्यं जगद्व्यापिनीं वीणापुस्तकधारिणीम् अवध्यां जाड्यान्धकारापहां हस्ते स्फाटिकमालिकां विदधतीं पद्मासने संस्थितां वंदे तां परमेश्वरीं भगवतीं बुद्धिप्रदां शारदां। सरस्वती नमस्तुभ्यं वरदे कामरूपिणीं विद्यारंभं करिष्यामि सिद्धिर्भवतु मे सदा। सभी लोगों को नमस्कार। मैं प्रकाश और वाराणसी से आप सभी लोगों का E-Learning With Durgesh में एक बार फिर से स्वागत करता हूं। हमारे साथ में रिंकी चौहान जुड़ी हैं, एम एस टीचिंग जुड़े हैं, मनीषा भारती हैं, वीणा हैं, कोमल हैं, अजय हैं, अर्चना हैं। तो जितने भी सभी लोग जुड़े हैं हमारे साथ में, सभी लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप सभी लोग क्लास के शेयर को, क्लास के लिंक को शेयर कर दीजिए। हम्म, उसके बाद सभी लोग क्लास में चले आइए। तो जल्दी से सभी लोग आ जाइए, जल्दी सभी लोग पहले तो शेयर कर लीजिए। चलिए तो ठीक है, जितने भी लोग हैं सभी लोगों का स्वागत है अपने इस क्लास में। एकता भी हैं, तो आयुष्मान भव, दिग्विजयी भव, चिरंजीवी भव, कीर्तिमान भव। तो संस्कृत की क्लास बहुत सारे लोग हमको लगता है भटक के चले आते हैं या गलती से चले आते हैं या फिर हो सकता है शेयर करने चले गए हों। तो चलिए हम लोग क्लास प्रारंभ करते हैं आज का। जितने भी लोग हैं, हाँ हाँ, S S S S S S भी हैं, ठीक, सभी लोग हैं। तो चलिए अब आज हम क्लास आज का प्रारंभ करते हैं। हम लोग देख रहे हैं उच्चारण स्थान, ठीक है। आज हम सभी लोग उच्चारण स्थान के बारे में पढ़ेंगे। ध्यान दीजिएगा, उच्चारण स्थान और प्रयत्न, ये जो दो टॉपिक हैं, उच्चारण स्थान और प्रयत्न, ये दोनों के दोनों पॉइंट जो हैं, ये दोनों के दोनों टॉपिक अष्टाध्यायी के सूत्रों में, अष्टाध्यायी के जो सूत्र पाणिनि द्वारा जो रक्षित है, जो लिखी गई है, उसमें इसका जिक्र नहीं आता है, उनके द्वारा नहीं बताया गया है, बल्कि पाणिनीय शिक्षा इत्यादि ग्रंथों में इसके बारे में चर्चा हुई है और उन्होंने आठ स्थान के बारे में चर्चा करते हैं सभी लोग। कितने? आठ स्थान के बारे में। उच्चारण स्थान जो है कितने हैं पॉइंट, मुंह में जो बोले जाते हैं कितने पॉइंट के बारे में चर्चा करते हैं? कुल आठ पॉइंट के बारे में चर्चा करते हैं। वे कौन कौन से हैं थोड़ा चलिए समझ लेते हैं। अष्टौ वर्णानाम उरः कंठः शिरस्तथा जिह्वामूलं च दन्तश्च नासिकोष्ठौ च तालु च, नासिकोष्ठौ च तालु च। सभी लोग शेयर करके चले आए। क्या है? अष्टौ स्थानानि वर्णानाम, आठ स्थान हैं वर्णों के उच्चारण स्थान जो बताए गए हैं, कुल कितने हैं? कुल आठ हैं। तो अष्टौ स्थानानि वर्णानाम उरः कंठः शिरस्तथा जिह्वामूलं च दन्तश्च नासिकोष्ठौ च तालु च। तो क्या क्या मिला? आठ बताए गए हैं। उरह कंठ शिरस तथा जो मूर्धन्य वाले में जाता है उसमें जिह्वामूल और दंत और नासिका ओष्ठ और तालु, ये आपके जो पॉइंट आठ बताए गए हैं। कई बार क्वेश्चन आता है तो आप उसको करिएगा, क्वेश्चन बताइएगा कि जो उच्चारण स्थान है इसकी संख्या कितनी बताई गई है, उच्चारण स्थान कितने हैं, कुल आठ माने गए हैं। ठीक, उच्चारण स्थान कितने हैं? आठ। ठीक है, आठ। अब जब मुंह में थोड़ा सा जब उसको उसके फिगर से देख लोगे तो अच्छे समझ में आ जाएगा यार। उरह कंठ मूर्धा जिसको हम लोग बोलते हैं सिरस तथा, ठीक है, जिह्वा मूल दंत, ठीक, उसके बाद क्या बोलते हैं नासिका ओष्ठ और तालु, ये आपके आठ हैं। चलो आठों के हम नाम यहाँ पे लिख देते हैं, कुछ लोगों हो सकता है भ्रम हो जाए कौन कौन से हैं, तो हम लिखते हैं उरह कंठ, कंठ मूर्धा, उरह कंठ मूर्धा, जिह्वामूल, जिह्वामूल, दंत, दंत, नासिका, ओष्ठ, और क्या बचा आपका तालु। गिन लो आप यहां से क्या क्या बताए कि अष्टौ स्थानानि वर्णानाम उरः कंठः शिरस्तथा जिह्वामूलं च दन्तश्च नासिकोष्ठौ च तालु च, नासिकोष्ठौ च तालु च। जो आठ स्थान बताए गए हैं वह है उरह, कंठः, मूर्धा, एक होता है मूर्धन्य वाला, फिर जिह्वा मूल, दंत, नासिका, ओष्ठ और तालु। ठीक है, चलिए आगे अब हम लोग चले चलते हैं, देखते हैं कि जो एक एक सूत्र बताएंगे। पहले तो मुंह में इसके जो पॉइंट हैं इसको देख लेते हैं तो अब ज्यादा सही रहता। जो मुंह बनाएंगे, एक, एक मुंह बनाएंगे, मुंह बनाओगे आ कर करके, और फिर उसी में पॉइंट देख लेते हैं कि हाँ कौन कौन सा पॉइंट कहाँ कहाँ पर दिया गया है। कोशिश करते हैं बन जाए तो ठीक ही है।
अब ये बहुत बड़ा <laughs> पीछे हो जा रहा है, बहुत दिन हो गया बनाए तो बनता नहीं है थोड़ा। ये मान लो ऐसा कुछ है, ठीक है। इसके पीछे अगर हम मिटाने के चक्कर में पड़ेंगे ना तो फिर खराब हो जाएगा, इससे अच्छा है कि इसको रंग दे ब्लैक से ऐसा। चलो तो अब देखते हैं इसमें जो पॉइंट बनेगा वो किस तरह से बन रहा है। अब यहां से जो ही वो मुंह आएगा अपना, तो मुंह के अंदर का स्ट्रक्चर कुछ इस तरीके से समझ लो। अब पीछे बन गया, आगे बन गया, जो भी बन गया बन गया। अब चलो देखते हैं इसके अंदर कौन कौन से पॉइंट कहां कहां से हम लोग चर्चा करेंगे। तो एक पॉइंट तो आप यहां से ले लो, पहले इस वाले पॉइंट से लो। दूसरा वाला पॉइंट जो पकड़ रहे हो वो आप ले लीजिए कंठ के बाद में, जब आप और नीचे बनाते तो ज्यादा सही रहता है ना। पहला वाला पॉइंट थोड़ा और नीचे लेके आओ, ठीक, यहां पे मान लो कंठ, कंठ के बाद आएगा तो यहाँ पे तालु, या और थोड़ा सा ऊपर ले सकते हो तालु बनाने के लिए, थोड़ा सा और ऊपर रखो। यह वाले पॉइंट पे जब आएगा मान के चलो तालु, फिर क्या होता है यहाँ पे होता है मूर्धा, मूर्धा के बाद क्या आता है यहाँ पे जो दांत लगे होते हैं, दंत की सहायता से होता है तो दंत, और जो ये ओठ टुपुर टुपुर चलता है यह इस वाले पॉइंट पर, तो इसको ले लेना ओष्ठ। तो कहाँ से बना है, नीचे से ऊपर की ओर। जो उरह है उसको बहुत सारे लोग नहीं लेते हैं, फिलहाल उसमें मान लिया गया है, ठीक है, अच्छा है। लेकिन यहाँ पे जो हम लोग चर्चा करेंगे क वर्ग, च वर्ग, ट वर्ग, त वर्ग, प वर्ग, उसके जो उसमें जो उच्चारण स्थान है उसको हम लोग थोड़ा सा ध्यान से समझेंगे यहाँ पर। तो जो इस वाले पॉइंट पर है, ठीक, थोड़ा सा और भी सजीव बना दो भाई इसको, लो अब थोड़ा सा सजीवता लगने लगे, ठीक है भाई। हाँ देख रहा है, बुद्धि उद्धि उसका सब चल रहा है, नहीं देख नहीं रहा था, बैठा था सबसे। तो यहाँ पे ध्यान देना, यह वाला जो पॉइंट है, कंठ लेंगे, तालु, फिर मूर्धा, फिर इस वाले पॉइंट को थोड़ा ध्यान से देखना, इस वाले पॉइंट को, यह हो गया आपका यह हो गया आपका दंत, और ये लास्ट वाला क्या हो जाएगा आपका ओष्ठ। तो इन सभी पॉइंट को आप दिमाग में रखना, और इसका विशेष क्रम है, बस उसी क्रम से आप लेते चल चलोगे। यहां पे हम लिखेंगे कंठ, तालु, मूर्धा, दंत, दंत बोलते हैं, दंत बोलते हैं, दंत, ओष्ठ, ओष्ठ या ओष्ठ, ओष्ठ, ओष्ठ होता है, और ओष्ठ जो ओष्ठ वाली ध्वनियां होती हैं, दंत, तो इसको दंत न लिख के दंत ही लिखो, तो दंत हो जाएगा। तो कंठ तालु मूर्धा दंत ओष्ठ, कंठ तालु मूर्धा दंत ओष्ठ। इसमें भी अगर आप थोड़ा सा और अच्छे से समझो तो एक पॉइंट मिल जाता है। क्या मिल जाएगा? एक नंबर नीचे, उसके जस्ट ऊपर दो नंबर, फिर यहाँ पे बात करेंगे तीन नंबर, फिर यहाँ चार नंबर, और लास्ट में आते आते पांच नंबर। मतलब अंदर से बाहर की ओर एकदम जस्ट सेट किया गया है। कैसा सेट किया गया है? अंदर से बाहर की ओर एकदम बिल्कुल सेट किया गया है ना। उच्चारण स्थान पढ़ रहे हैं बाबू, तो अंदर से बाहर की ओर। नारायण श्री हरि। हाँ बिल्कुल, सभी लोग लाइक करें, शेयर तो कर ही दीजिए। लाइक अभी भी नहीं हुई है बेटा, सोच लो फर्जीवाड़ी बहुत बात करते तुम लोग। अभी अंदर से क्रमवार है तो जस्ट अंदर से जैसे है उसी को हम बस बाहर ऐसे पढ़ लेते हैं। कैसे, यहाँ पे ध्यान देना, यहाँ पे लिख दे पहले, उसके बाद हम बात करते हैं ना। क वर्ग, च वर्ग, ट वर्ग, त वर्ग, उस पर बात करेंगे। क वर्ग, च वर्ग, ट वर्ग, त वर्ग, प वर्ग। हमारे फोटो के पीछे जा रहा है, इसलिए अब हमको अपना फोटो जो है हटाना पड़ेगा। चलो अब आप लोग थोड़ा कुछ देर पढ़ लेते हैं, फिर फोटो लगा देंगे। तो क वर्ग, च वर्ग, ट वर्ग, त वर्ग, प वर्ग, ये जो पांच वर्ग हैं इनको बस क्रमवार तरीके से आप बस नंबरिंग कर दो, बस आपका आंसर पूरा सेट है। क वर्ग का पॉइंट जो है वन, वन मतलब कंठ वाला है। क्या है? कंठ, एक नंबर में। दूसरा नंबर जो है सीधे सीधे एक नंबर, और इसमें क्या हो जाएगा, प में क्या हो जाएगा यहां पर, कंठ तालु मूर्धा दंत ओष्ठ। पूरा का पूरा सीक्वेंस चलता है, बिल्कुल एकदम सीरियस से चलता है एकदम, ठीक है, बिल्कुल सीरियस एकदम एक साइड से एक साइड तक चलता है। तो क्या मिला यहां पर, कैसे मिल गया आपका, कंठ तालु मूर्धा दंत ओष्ठ, कंठ तालु मूर्धा दंत ओष्ठ। क्या हो जाएगा, कंठ तालु मूर्धा दंत ओष्ठ, कंठ तालु मूर्धा दंत ओष्ठ। क वर्ग, च वर्ग, ट वर्ग, त वर्ग, प वर्ग, क वर्ग, च वर्ग, ट वर्ग, त वर्ग, प वर्ग। तो आप कंठ तालु मूर्धा दंत ओष्ठ, इस तरीके से आप उसको क्रमवार एकदम सीक्वेंस से लेके आओगे, बिल्कुल अच्छे से हो जाएगा। इतना समझ में आ रहा है जो फोटो बना है अभी तक, ठीक।
सभी लोग हाँ बिल्कुल शेयर कर दें। कल्पना सरोज बोल रही हैं, बिल्कुल शेयर कर दीजिए। सविता नंद हैं, ज्योति सेन हैं, राजू चौहान हैं, सभी लोग प्लीज, सभी लोग जितने भी लोग अभी हमारे साथ हैं, कंचन हैं, बाबू हैं, दिलीप हैं, जो लोग भी देख रहे हैं, एकता है, सभी लोग प्लीज शेयर कर दीजिए। आगे चलिए हम लोग बात करेंगे, अब एक एक पॉइंट पे हम आगे बढ़ते हैं। केवल एक अगर वर्ण इसमें से आपको याद रहेगा तो आप आगे वाला सब सेट कर लोगे। केवल एक वर्ण स्टार्ट है बस। जिहवा, हम किसी भी वर्ण के उच्चारण के समय में हम क्या बोल रहे हैं कि किसी भी वर्ण के उच्चारण के वक्त में हमारी जिहवा मुख के विभिन्न भागों को क्या करती है, स्पर्श करती है। मुख के विभिन्न भागों को स्पर्श करती है और जब स्पर्श करती है, स्पर्श करने की कोशिश भी करती है, उधर की ओर जाती है, तो हम लोग बोलते हैं जिधर जाती है, जिस पॉइंट की ओर वो कोशिश करती है वहां से स्वर निकालने की, वही हो जाता है उसका उच्चारण स्थान। ठीक है, अभी गुरु उसके लिए आगे चर्चा करेंगे महादेव, अभी केवल पॉइंट इतना ही देखो। अब हम क्या करेंगे, कितने वर्ण हमारे पास हैं, हमारे पास कुल कितने वर्ण हैं, हमारे पास में नव स्वर तैंतीस व्यंजन। कितने हैं, नव स्वर तैंतीस व्यंजन, इन्हीं में जीव करे मनोरंजन। ठीक, हाँ बाद में कर देना बेटा, ताकि आ, फिर उसके बाद कोई आए तो मिल भी मिल ना पाए। अभी कर करके आओ तो कर रहे हो बाद में कर देंगे। हम्म, कर करके आना चाहिए। चलो चलिए देखते हैं। तो यहां पर क्या हो जाएगा, नव स्वर तैंतीस व्यंजन, इन्हीं में जीव करे मनोरंजन। अभी नव स्वर तैंतीस व्यंजन वाली कॉन्सेप्ट को थोड़ा सा अच्छे समझ लेते हैं कि नव स्वर और तैंतीस व्यंजन अर्थात स्वर और व्यंजन मिला करके ही तो कुल वर्ण थे। और यही सभी हमको इतना ज्ञान हो जाना चाहिए हम लोगों के पास में कि सभी वर्णों का उच्चारण स्थान हमको आना चाहिए, अर्थात पूरा का पूरा बयालीस वर्णों का उच्चारण स्थान हम बता पाए और उतने के लिए ही हम संस्कृत में यहाँ करेंगे। ठीक है, आई बात समझ में? केवल इतने में ही। आओ चलो देखते हैं। अरे बाबू छोना, बाबू बाबू हो गया, छोना कहाँ गए जी? आगे देखते हैं। तो यहां पर अगर हम बात करें कि पूरे वर्ण कितने हैं तो हम कुछ उसको सेट कर देते हैं, उसी में से ले लेकर के हम आपको गिना करके बताते चलेंगे। तो पहला आप यहां लिख लीजिएगा अ, स्वर लिख रहे हैं अ, ई, उ, री, री। उसके बाद आता है आपका ए, ओ, ऐ, औ, ये स्वर हो गए। व्यंजन को अगर हम लिखना चाहें तो व्यंजन पूरी व्यंजन तो लिखेंगे नहीं, ऐसे लिख देते हैं केवल बस क वर्ग, पूरे पांचों आगे इसमें। क वर्ग के बाद में लिखोगे च वर्ग, क वर्ग, च वर्ग, ट वर्ग, त वर्ग, प वर्ग। अब थोड़ा ध्यान से देखना, यह पूरे के पूरे स्पर्श व्यंजन आ गए। इसके अलावा बचे कौन कौन, उनको भी लिखना जरूरी है। तो इसके अलावा जो बचा है वह आपका बचा है, मान के चलो इस वाले में लेते हैं, यहाँ पर एक बचा यण वाला, एक बचा सल वाला, मतलब य, व, र, ल। फिर बचे सल वाले, तो सल वाले को आप लिख लीजिए, इसमें लिख लीजिए स, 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 ह। अब क्या बचा भाई, और जो अभी गुरु बोल रहे थे थोड़ा उनको भी लिख लीजिए। अनुस्वार, विसर्ग, पहले क ख लिख लो, पहले क ख लिख लो तब फिर प फ लिखते हैं। अनुस्वार विसर्ग जिह्वा मूलीय उपधमानी। यही टोटल वर्ण है कि कुछ और भी वर्ण है? कोई अगर और वर्ण छूट गया हो तो आप लोग बता दीजिए, हम उस पर आपको उसी पे कर लेते हैं। ठीक, कुचू टू तू पू क्यों नहीं होगा, उसी कर लो ना, क वर्ग, च वर्ग, ट वर्ग, त वर्ग, प वर्ग, पांच वर्ग, पच्चीस वर्ण। ठीक है, अब हम लोग चर्चा करेंगे, अब हम लोग एक एक के ऊपर, इतने ही ना बयालीस वर्ण हो गए कि नहीं, सभी को मैं यहाँ पे लिख दिया हूं। अब मैं एक एक वर्णों के बारे में उच्चारण स्थान के लिए सूत्र बताता जाऊंगा, और वह सूत्र भी आप देखोगे कि किस तरीके से बनाया गया है। क्या गजब का सिस्टम है कि बफर सिस्टम में भोजन करने के लिए पहुंच गए, थोड़ा सा रसेदार ले लिए, थोड़े से ये सब्जी ले लिए, थोड़ा वो ले लिए, थोड़ा ये ले लिए, मिला करके पूरे थाली लेकर के भगोसने बैठ गए, ऐसा कुछ होता है। तो चलो इसमें देखते हैं हम लोग क्या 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 मिल रहा है, किस तरीके से। चलो भाई, पहला सूत्र अभी हम बोल दे रहे हैं, फिर लिख करके बता देते हैं। पहला सूत्र क्या है, अकुह विसर्जनीया नाम कंठ। ध्यान सुनना, क्या है, अकुह विसर्जनीया नाम कंठ। तो पहले अ, फिर कु, फिर ह। अगर इसको हम लिखना चाहें, अगर आप यहाँ पर लिखना चाहें तो लिख सकते हैं यहाँ पर कु, चू, टू, तू, पु। कु मतलब क वर्ग, चू चू मतलब च वर्ग, टू मतलब ट वर्ग, तू मतलब त वर्ग, पु मतलब प वर्ग। जब पहला सूत्र आया, पहला सूत्र आया और वो बता रहा है क्या कि पहला सूत्र हम कौन है, नंबर एक, इसको एक नंबर शुद्ध डालो, एक, तो क्या हो जाएगा, अकुह विसर्जनी, विसर्ग नहीं, अकुह विसर्जनीयान, विसर्गनीयाना नहीं, ग का ज बन जाता है, ठीक है, तो क्या लिखोगे, अकुह विसर्जनीया नाम कंठ, क्या हो जाएगा, अकुह विसर्जनीया नाम कंठ। अब इसका क्या मतलब है बेटा, इसको भी समझ लेते हैं इसी जगह। अ का मतलब होता है अवर्ण, और अ का मतलब अ के पूरे अट्ठारह भेद, मतलब चाहे वो अ हो, रस हो, दीर्घ हो, प्लुत हो, ठीक है। हाँ बस लपेटते रहो। अरे क्या बात है बेटा, हम नहीं गए, हमको कोई बुलौबे नहीं करता है, मन में पानी आ, मुंह में पानी आ गया। तो अ का क्या मतलब हो जाएगा? अ, अ में अ, आ, प्लुत अ, जितने भी अ के जितने भी टाइप होते हैं सारे अ इसी में आएंगे, चाहे अ हो चाहे आ हो। इसका हो जाएगा कंठ। ये जो कु लिखा है, कु का मतलब होता है क वर्ग। कु का मतलब क्या होता है? क वर्ग। और क वर्ग में कितने वर्ण आते हैं अब आपको पता होगा, क ख, अब लिख दें हम यहाँ पे क ख ग घ ङ, ये सभी वर्ण, सभी वर्णों का उच्चारण स्थान क्या हो जाएगा? यहाँ पर कंठ होगा। करें अ कु ह, अब यहाँ पे देखो एक ह वर्ण है तो एक ह वर्ण ले लीजिए। फिर करें क्या? विसर्ग। जो यह विसर्ग वाले हैं, विसर्ग को हम ऐसे लिख देते हैं, ध्यान देना यह पूरा विसर्ग आ जाएगा ना, तो जो भी विसर्ग वाले रहेंगे सबका क्या हो जाएगा? कंठ हो जाएगा। तो क्या सूत्र बनेगा? अकुह विसर्जनीया नाम कंठ, अ क ख ग घ ङ ह और विसर्ग का उच्चारण स्थान क्या होगा? कंठ होगा। थोड़ा इनका दर्शन कर लेते हैं, जो यहाँ पे लिखे हैं, क्यों लिखे हैं भाई, उसका भी कोई मतलब तो होना चाहिए। तो चलिए उनका मतलब था, उनकी सिद्धि दिलवाएं। तो ध्यान सुनना, सूत्र क्या है? अकुह विसर्जनीया नाम कंठ। तो अ स्वर में से ले लिया, अ कु यहां से ले लिए, अ कु ह इनमें से एक ठो ले लिया। देखो कुछ यहां से, कुछ यहां से, कुछ यहां से, अकुह विसर्जनीया नाम कंठ। देख लो कहां कहां से आया है। अ पहले लिया क्या? अ, फिर कु ह, तो अकुह विसर्जनीया नाम कंठ। कुल कितने वर्ण आएंगे? अ में अ आ जाएगा, कु में पांच वर्ण आते हैं क्योंकि एक एक वर्ग में पांच पांच हैं, तो एक पांच छह एक सात एक आठ वर्णों का उच्चारण स्थान क्या हो जाएगा? कंठ। क्या हो जाएगा? कंठ। यही होगा ना? हाँ बिल्कुल, रटते रहो, पढ़ते रहो, करते रहो। सभी लोग शेयर भी कर दो, जो लोग देख रहे हैं देख रहे हैं, जो बाद में देखेंगे उनका भी ठीक है। बहुत सारे लोग भाई अब व्यवसायी गण हैं, वो लोग कहीं चले जाते हैं, अपना काम धंधा करके लौटेंगे तब न देखेंगे। चलो दूसरे सूत्र की ओर हम लोग चलते हैं, दूसरे सूत्र की ओर। अरे खुलो भाई, दूसरे सूत्र की ओर चलो चलते हैं हम लोग, ठीक है। दूसरा सूत्र क्या बोलता है? अब क वाला हो गया ना, अब ख च वाले पे आएंगे। तो च वाले पे क्या लिखोगे? ईचू यशा नाम तालु, ईचू यशा नाम तालु। अब ये जो ईचू यशा नाम तालु, इसका क्या मतलब होगा भाई? इसको चलो देखते हैं। ये राम राम किसे बनता है? नाम नाम, षष्ठी बहुवचन या सप्तमी बहुवचन बताओ। तो उसी का बहुवचन लगा है क्योंकि ये सभी लोग हैं ना। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा? ई चू, चू मतलब क्या हो गया? चू का मतलब च वर्ग। च वर्ग में कितने आते हैं? च छ ज झ ञ। और यह ध्यान देना, एक एक लोगों को छोड़ना मत भाई। य और क्या है? श। इन सभी वर्णों का उच्चारण स्थान क्या हो जाएगा? तालु हो जाएगा। सूत्र क्या बोलता है कि ईचू यशा नाम तालु। ई के 18 भेद, जो भी भेद बनेंगे, ई, दीर्घ ई, प्लुत ई, सबके अनुनासिक अनुनासिक सबके क्या हो जाएंगे? इसमें आ जाएंगे। और क्या हो जाएगा आपका? ई का। तो ई का क्या हो गया? ईचू यशा नाम तालु। तो ई ह्रस्व हो चाहे दीर्घ हो चाहे प्लुत हो, इसका फिर च वर्ग का, फिर य का और श का, इनका उच्चारण स्थान क्या होगा? तालु होगा। कितने वर्ण आएंगे कुल? तो एक वर्ण यहाँ एक, पांच इसमें पांच एक छह, एक सात और एक आठ, कुल कितने वर्ण आ जाएंगे? आठ वर्णों का उच्चारण स्थान क्या हो गया भाई? तालु हो गया। हुआ कि नहीं? यहां पे चलो देख लेते हैं, ये इस वाले स्लाइड पर यहां पे आ जाओ। अब इस वाले में क्या बोलेंगे? ई चू यशा नाम तालु। तो ई यहां से ले लिए, ई चू य श, आगे नहीं, एक उसमें से, किसमें से, किसमें से, ई चू यशा नाम तालु। ई का, च वर्ग का, य का, श का, इन सभी का उच्चारण स्थान क्या हो जाएगा? तालु हो जाएगा। तालव्य वर्ण कहे जाते हैं। ठीक, अब देखो मैं कितना बताता चल रहा हूं, आठ उसमें बताए और आठ इसमें बताए। आठ यहाँ पे कुल बताए थे, कितने वर्ण थे यहाँ पर? एक, पांच, एक, छह, एक, सात, एक, आठ, कुल आठ वर्ण यहाँ पे बता दिए और आठ वर्ण क्या बता दिए नीचे। तो ईचू यशा नाम तालु हो गया। अब हम दूसरे सूत्र की ओर चल रहे हैं, नेक्स्ट वाले पे, तीसरे वाले सूत्र पे। ये क्या है? तो अब अब क्या आया? क वर्ग आया, च वर्ग आया, ट वर्ग आएगा, तो क्या हो जाएगा? ऋतु रसाणाम मूर्धा, री टू र साणाम मूर्धा। अब क्या हो गया? ऋतु रसाणाम मूर्धा। अब इसको समझ लेते हैं कौन कौन से वर्ण आएंगे। यह जो री वर्ण है, यह टू मतलब हो जाता है ट वर्ग, ए र वर्ण का और यह मूर्धन्य स, इसीलिए इसको मूर्धन्य स कहा जाता है। ध्यान देना इसको क्यों कहते हैं मूर्धन्य स। तो एक पांच एक छह एक सात एक आठ, आठ वर्ण आपके यहां भी आ गए। ठीक, आठ वर्णों का यहां भी हो गया। सूत्र क्या है? दो तीन बार हमारे साथ में वाचन कीजिए, बोलेंगे तभी होगा। ठीक है, तो क्या कहोगे?
अच्छा शादी में जाएंगे, वाह क्या बात है। कल कल हम भी चल चलेंगे पूड़ी खाने, हमसे भी नहीं रहा जा रहा है, कहीं चल चलेंगे, फिर हम भी दो दिन गायब रहेंगे, फिर उसके बाद आएंगे। चलो देखते हैं। ईचू यशा नाम तालु, ईचू यशा नाम तालु ऋतु रसाड़। किसी भी मौसम में तुम लोग कर दोगे, कभी भी शादी विवाह किसी समय में कर सकते हो, ठंडी गर्मी बरसात जब भी मर्जी तब कर लो। हाँ, जब पूड़ी खाने की मर्जी करे तब, जब पूड़ी खाए का मन करे तो किसी के ब्याह में चले जाना। ब्रह्मांड का सबसे बड़ा नाम, सबसे यूनिक नाम, बहुत सही। तो क्या मैं बताया अभी, क्या बताया? ऋतु रसाणाम मूर्धा, ऋतु रसाणाम मूर्धा। बहुत अच्छे से आप ध्यान देना। अकुह विसर्जन दोहराते रहोगे, यही दोहराव जो है आप कर लोगे, बाद में आपका सही सही हो जाएगा। तो क्या हो जाता है आपका पहला, अकुह विसर्जनिया नाम कंठ, ईचु यशा नाम तालु, ऋतु रसाणाम मूर्धा, ऋतु रसाणाम मूर्धा। पहले तो हम लोग कभी मन करता था कि चले जाते किसी के यहाँ, चाहे न्योता होए निमंत्रण होए न होए पहुंच जाओ, लेकिन अब अब सभी लोग पहचान जाते हैं, पहले नहीं पहचानता था कोई। तो <laughs> और बाद में पकड़े जाना तो बर्तन धुलवा देना, आ जाना आ जाना बर्तन धुलवा देना। गजब भाई, बहुत सही। चलिए आगे देखते हैं <laughs> नेक्स्ट पॉइंट पर। नहीं पकड़े नहीं जाओगे, उसी तरीके से रहो, थ्री इडियट की तरह बन के जाना, उसी ड्रेस में जाओगे तो नहीं पकड़े जाओगे। ऋतु रसाणाम मूर्धा। चौथा वाला देखते हैं। चौथा वाले में क्या करते हैं, क वर्ग च वर्ग ट वर्ग, अब आएगा त वर्ग। त वर्ग के लिए क्या बताओगे? ऋतु ल सा नाम दंता, करण ऋतु लसा नाम दंता। अब लरी का मतलब हो गया लव, लरी का मतलब लरी जो स्वर है आपका ना, एक देखो कहां से ले रहे हैं, यहां से। अच्छा ऋतु रसाणाम वाला कटे की एक नहीं, यहां से, यहां से थोड़ा इसको भी थोड़ा सा सेवा कर दो यहां से। तो चलो ऋतु रसाणाम पहले करते हैं। तो ऋतु रसाणाम मूर्धा, तो री टू र स आ गया, ऋतु रसाणाम मूर्धा, यह भी हो गया। अब अगर हम आगे वाले में चलें तो अगला वाला सूत्र कौन सा है, ऋतुलसानाम दंताह। तो लरी वर्ण से स्टार्ट करेंगे, ध्यान से देखना। लरी तू का मतलब होता है त वर्ग, त थ द ध न पूरे आ जाएंगे। ये क्या है, ल वर्ण, जो ल वर्ण है ये व्यंजन है और ये स्वर है, ध्यान देना। और ये क्या है, दंती से इसलिए कहते हैं क्योंकि इसका उच्चारण स्थान दंत है। तो एक तीन एक पांच छ और दो, इसमें भी कितने वर्ण हो गए, आठ वर्ण हो गए। कहीं किसी ने पूछ दिया गया था कि इस सूत्र में ऋतु रसायन मूर्धा साध रीट में पूछा था क्या कि उसमें कितने वर्ण आते हैं, तो उसमें जोड़ करके गिनोगे तो आठ वर्ण आएंगे। तो ऋतु लसा नाम दंता, त वर्ग में पांच वर्ण आते हैं, री और पांच एक छह, एक सात एक आठ, इन सबका उच्चारण स्थान दंत होता है, इसीलिए इस वाले स का नाम दंती स है। कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है कि निम्नलिखित में से दंती स कौन है या यह वाला स कौन है, ऐसा क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। चलो यहाँ पे देख लेते हैं कौन कौन कटे कौन कौन बचे, तो क्या बन जाएगा ऋतु लसा नाम दंता, तो ऋ तु ल सा नाम दंता। ये देखो बेटा चटनी खत्म, हाँ रायता में एक लोग बचे हैं, इनके लिए अलग से नियम बना देंगे। और फिर इधर सरकारी कंपनी अभी एक ठो बची है, जो मेन पूरी सब्जी वाली कंपनी है इधर बची है, और ये सब तो छोटे मोटे गुलाब जामुन रसेदार सब ये सब है, उसके लिए हम बाद में बात कर लेते हैं। चलिए आगे देखते हैं। पुष्पा झुकेगा नहीं रे। पूड़ी खाने का बर्तन नहीं धोने का। यार पुष्पा झुकेगा नहीं रे, सभी जगह छाए हैं। चलिए ठीक है, तो आगे देखते हैं क्या इसमें मिलेगा। नेक्स्ट वाले सूत्र पे चलते हैं। ऋतु लसा नाम दंता हो गया ना। अब क्या बचा भाई, चौथा बाद पांचवा पॉइंट बचा। पांचवें नंबर में अब हम लोग बात करेंगे, पांचवें नंबर में तो क वर्ग च वर्ग ट वर्ग तो और प वर्ग आएगा, तो उपपधमानिया नाम ओष्ठौ, तो उप उ और फिर पु फिर उपधमानी, तो प में जो जो छोटा इसमें तो देखिए उ फिर पु फिर उपधमानी, तो यह वाला इस उ के साथ में दीर्घ संधि हो जाता है, तो दीर्घ उ हम लिख देंगे वहां पे, ठीक है। तो क्या हो जाएगा ऐसा उ पु, अब पहले होता था ह्रस्व, लेकिन आगे उपधमानी वाला उ लग के इसको दीर्घ कर दिया, उ पु प ध मानिया नाम ओष्ठौ, करें उपपदमानिया नाम ओष्ठौ। अब जो उपधमानी हैं उनका क्या हो जाता है, उ और पु और उपध मतलब जो पूरा आता है वर्ण, कौन कौन आएगा इसमें, एक तो आएगा यहाँ पर उ, फिर पु मतलब आएगा प वर्ग, कौन आएगा प वर्ग, फिर क्या है उपधमानी, उपधमानी कौन थे, ऐसा वाला प और फ, प और फ के पहले जो आधा विसर्ग सदृश है इसी को हम लोग क्या कहेंगे, उपधमानी। तो यहाँ पे कितने हो जाएंगे एक, और यहाँ पे हो जाएंगे पांच एक छह, और इसको गिनोगे तो फिर दो वहीं करोगे आठ, अगर इसको एक ही काउंट करते हो तो सात, इसलिए संख्या यहाँ पे थोड़ी सी दिक्कत बनती है लोगों की। तो क्या हो जाएगा उपपधमानिया नाम ओष्ठौ, ठीक, उपपधमानिया नाम ओष्ठौ, तो उप उ का और प फ ब भ म का और ये जो प फ इस तरीके से हैं, इन सब का क्या हो जाता है उप ओष्ठ हो जाता है। चलो इस वाले में फिर से कट कर लेते हैं क्या क्या बचा, ठीक, ये क्या बचा, तो उ पु, पु मतलब प वर्ग, यह वाला नीचे वाला, उ पु उपधमानीय, यह वाला इसका ओष्ठ हो गया। बचा क्या क्या, ध्यान देना क्या क्या बचा, पहले सफराएंगे हम यहाँ से। तो एक बचा जिहवा मूलीय से जिहवा मूलम, पहले इसको कर लेते हैं। फिर एक यहाँ से वह बचे हैं, ये इकलौते बचे हैं, इनके लिए अलग से नियम आएगा। ये क्या बताओगे, हमको लगता है कि सबसे बड़े रिश्तेदार, अगर हमको लगता है कि शादी विवाह में जो जिसकी शादी हो रही होती है, हमको लगता है सबसे बड़े दामाद यही हैं बेचारे, इनके लिए अलग से नियम चाहिए, और छोटा मोटा नहीं, इनके लिए एक एक फ्री भी चाहिए। हम्म, आगे देखते हैं। नहीं हम तो नहीं देखे, हम तो दो, पार्ट टू नहीं देखे हैं अभी फिलहाल। तो चलो देखते हैं। तो एक पहले क और ख के लिए समझ लेते हैं, जो उपद जीवामूली है। तो जीवामूली के लिए क्या नियम बनाएंगे हम लोग, यहाँ पे बनाएंगे जिहवा मूल्यस्य जिहवा मूलम। अपने आप वो लिखते जाओगे, काटते जाओगे, अपने आप होता जाएगा, कोई बहुत बड़ी बात नहीं होगी यहाँ पे। अब कौन नंबर पड़ेगा, छह नंबर का। क्या करेंगे, जिहवा मूल्यस्य जिहवा मूलम। बहुत लोग तो अब, अब तो जैसे जाओ तो तुरंत पहचान लेते हैं कि ये फलाने आए हैं, समझ में नहीं आता अब क्या किया जाए, कैसे करोगे। तो जिहवा मूल्य से जिहवा मूलम अर्थात जो जिहवा मूल्य है उसका जिहवा मूल होता है। अब इसका मतलब क और ख, ये जो आधे विसर्ग सदिश शांतम अर्थात जिहवा मूल कहेंगे, जिहवा मूल्य है, इनका उच्चारण स्थान जिहवा मूल ही होता है। ठीक, क्वेश्चन आएगा कि इस तरीके से लिखा रहेगा, कहेंगे कि इसका उच्चारण स्थान क्या है, तो आप कह देना क्या, जिहवा मूल। ठीक, ठीक है, आगे देखते हैं। उनका दांत है, चियारे चाहे फारे हैं। तो छह नंबर हो गया। आप चलते हैं सात नंबर वाले पॉइंट में। सात नंबर में एकलौता वह बच्चा था, पहले उसको जो है सेवा कराओ, नहीं तो फिर हो सकता है गुस्सा ही जाए, तो उसके लिए हम अलग सूत्र अलग कलर से लिखेंगे। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। वकारस्य, अब ध्यान देना, वह अलग देखता दिख रहा है ना, मतलब वह वर्ण के लिए हम बात कर रहे हैं। वकारस्य दंतोष्ठम, इसका नियम अच्छे से कर लेना, ये कई बार एग्जाम में आता है। ये इकलौता व्यंजन वर्ण इस तरीके का है जिनका दो जगहों का मिला के बन रहा है। दंतोष्ठ मतलब वह वर्ण जो है इसका दंतोष्ठ बनेगा। ठीक है, दंतोष्ठ। हालांकि पंचमाक्षर का भी बनता है दो दो के साथ में। तो चलो पंचमाक्षर देख लेते हैं। अब यहाँ से कौन कौन बचे थोड़ा इसको भी देख लेते चले। यहाँ यही हमारा यहाँ से बता रहा है क्या क्या हो गया। अब ये भी हो गया और इसका भी हम कर लिए, केवल बचा है ए ओ आई ओ। तो ए ओ आई ओ चार ए बचे हैं, चार लोग, और पंचमाक्षर के लिए एक अलग से हम बात कर लेते हैं। तो पहले ए ओ बताएं, पहले पंचमाक्षर बताएं। पंचमाक्षर को करने पहले पंचमाक्षर कर लेते हैं, फिर ए ओ आई ओ पे चल चलते हैं, या पहले इसको कर लेते हैं पंचमाक्षर वाला। अब उनको दोबारा पूरी जब चीज को चाहिए तो उसको अलग से बैठाएंगे कि किसी को एक बार नहीं मिला, किसी को दो दो बार मिला। चलो ए आई ओ औ के लिए बताएंगे। तो ये कौन सा नंबर पड़ेगा, I think आठ नंबर पड़ेगा। चलो आठ नंबर में हम देखते हैं ए आई के लिए पढ़ेंगे। किसके लिए पढ़ेंगे? ए आई। और ए आई के ए दाई तोह, ए दाई तोह कंठ तालु। अब ये कौन सा सूत्र निकला? अगर मैं आपको याद दिलाऊं, जब हम बता रहे थे कि यह किस टाइप का स्वर है भाई, संयुक्त स्वर है, कैसे बना है, तो ध्यान देना, हम यहां पर लिख देते हैं कि ए और यहां लिख दें ए। ए कैसे बना है? ए, तो ए जो बना है ना, ए वास्तव में बना है अ में जब हम ई को मिलाते हैं तब क्या बना? ए। और जब हम अ में फिर से ए को एक बार और मिला देते हैं तो क्या बन जाता है? ऐ। ठीक, क्या बन जाता है? ऐ। इसका ए, इसका ए। अगर हम बात करें उच्चारण स्थान की, तो थोड़ा उच्चारण स्थान गहराई से लेना भाई इसके। इसका क्या उच्चारण स्थान होता है? कंठ। इसका क्या होता है? तालु। ईचू यसा नाम तालु, तालु होता है। अब दोनों को मिला दोगे तो क्या बन जाएगा इसका? इसका बन जाएगा कंठ तालु। क्या हो जाएगा? कंठ तालु। इसलिए इसका क्या हो जाएगा? अब यहां पे हम लोग दे रहे हैं कंठ तालु। और यहां भी अगर आप बात करोगे तो उस वाले भी पोजीशन पे सेम घटना है। इसका भी क्या हो जाता है यहाँ पे? कंठ। और यह देखो अभी बताए हो कंठ तालु। अब इसको अगर दोनों को मिला दोगे तो फिर क्या बन जाएगा? तो यही ना बनेगा कंठ तालु। क्या बन जाएगा? कंठ तालु ही बनेगा, क्योंकि कंठ तालु इसका यूज हो ही रहा है। मतलब इसमें मिठाई और कटलेट रखा ही है, थोड़ा इसमें फिर से मिठाई डाल दे तो वही बात हुआ कि उसका बदल थोड़ी ना जाएगा। इसका मतलब क्या होगा, यहाँ पर कंठ तालु ही रहेगा। एक बात मैं बता दूं कि खान पान और पढ़ान में सदा रहो यगुआन। हाँ आराम से खाया, हाँ खाते रहो बस ऐसे ही, ए बी सी डी ऐसे ही सब करते रहो ना। चलो आगे देखते हैं। कुछ लोग बस भोजन, भोजन से मतलब ही होता है और क्या मतलब है, मेन काम तो वही होता है ना, जब भोजन मिल गया बात खत्म। तो ध्यान देना, यहां से हो गया ए और ऐ, तो ए ऐ दोनों का क्या हो जाएगा? कंठ तालु हो जाएगा। अब हम बात करेंगे ओ औ पे। किससे बात करेंगे? ओ औ पे। थोड़ा जगह बनाए इधर, ओ औ के लिए जगह ही नहीं बचा। अब ओ औ के लिए इसी में कर देते हैं तो फिर सही रहता हम। चलो छो, थोड़ा इसको छोटा कर दें, थोड़ा छोटा कर देते हैं इसमें, चलिए देख लेते हैं, इसी में देख लेंगे। अब हम लोग बात करेंगे कितने नंबर पे? नौ नंबर पे। चलो नौ नंबर देखते हैं। नौ नंबर ये सूत्र बनता है ओ दौतौ कंठोष्ठ।
ओ ओ दौतोह, यहाँ हो जाएगा कंठ ओष्ठम, तो हो जाएगा कंठ। दूसरी कंडीशन अगर आप लेते हो, मेरे यहाँ इंटरनेट का कुछ दिक्कत चल रहा है क्या भाई, देखो ध्यान से, ध्यान सभी लोग बताओ कुछ दिक्कत आ रही है क्या क्लास में। फिर यहाँ पे बताओ क्या हो जाएगा, जब हम अ में फिर से ओ को मिला देंगे तो बन जाता है औ, और यहाँ पे भी उच्चारण स्थान वाला रूल वही लगा लीजिए तो क्या बन जाएगा, इसका हो जाएगा कंठ, इसका हो जाएगा कंठोष्ठ, और जब कंठोष्ठ में फिर से कंठ मिलेगा तो कंठोष्ठ ही रहेगा, ठीक है, कंठोष्ठ, तो ये हो गया कंठ ओष्ठ। तो सूत्र क्या बन गया, कंठोष्ठम, ओ दौतो कंठोष्ठम। यहाँ वाले स्लाइड पे अगर हम पीछे बैक होकर के चलें इस वाले पे, तो क्या मिल गया, यहाँ पे आओ, ए भी हो गया, ओ भी हो गया, ए भी हो गया, औ भी हो गया। अब अंग यह बचा है। अब अंग को देख लो, व को देख लिए, और फिर ना, यही जो अंग वाला इसको हम देख लेते हैं। तो इसके लिए इसी जगह लिख दे क्या, इसके लिए इसी जगह लिख दें अंग अनुस्वार, जो अनुस्वार होते हैं तो उसकी क्या हो जाता है, नासिका हो जाता है। कहते हैं नासिका अनुस्वारस्य, नासिका, नासिकानुस्वारस्य, अर्थात जो अनुस्वार हैं इसका उच्चारण स्थान क्या होगा, नासिका होगा। ये नासिक्य वर्ण कहे जाते हैं। और इसके साथ में एक लाइन और जोड़ लेना कि ये जो पंचमाक्षर होते हैं ना, पंचमाक्षर, पंचमाक्षर का जो अपना वर्ग में होता है वो तो होता ही होता है, पंचमाक्षर के साथ साथ में उसका जो अपना वर्ग का रहेगा वो रहेगा, साथ साथ नासिका उसका भी होगा। तो यहाँ हम लिख देते हैं एक अलग नियम में, क्या लिख देंगे, एक अलग नियम में हम यहाँ पर लिख रहे हैं कि ञ, म, ङ, ड़, ना नाम, यमंगना नाम नासिका च। इसका क्या मतलब हुआ, यम अंगना का मतलब हो गया आपका, यहां पर अगर देखें तो ये पंचमाक्षर हुआ। कौन, पंचमाक्षर। पंचमाक्षर का नासिका भी होगा ना, नासिका भी, नासिका भी होगा, ठीक है। मतलब नासिका के साथ उस वर्ग का भी होगा, नासिका के साथ जो वर्ग रहेगा उस वर्ग का उच्चारण स्थान भी रहेगा, ठीक है। नासिका भी लिख दें, नासिका भी। मतलब क्या है कि जो पंचमाक्षर रहेंगे, जो भी पंचमाक्षर हम लोग यहाँ पे यूज करेंगे, वो पंचमाक्षर में जो उसके ग्रुप का है वो तो रहेगा ही रहेगा, साथ साथ नासिक्य वर्ण उसमें जोड़ देना, साथ साथ उसमें नासिक्य भी जोड़ देना। चलो अब हम लोग कुछ वर्णों का उच्चारण स्थान अब हम लोग थोड़ा सा समझ लेते हैं, कर लेते हैं कि हाँ अब वर्गों का, वर्णों का जो उच्चारण स्थान है वह क्या है, कैसे है। कुछ वर्णों का क्वेश्चन अगर एग्जाम में आए तो कैसे करोगे, ठीक। चलिए, जगह तो बहुत हो जाता है, बस एक इशारे पर जगह जगह सब हो जाता है। बहुत मोटा लेकिन लिखने लगा। अगर हम यहां से अब कुछ, अगर आपसे क्वेश्चन पूछें कि बताओ इसका उच्चारण स्थान क्या है, चलो बता दो। अब आप लोग उत्तर करना। अभी जितने वर्ण थे सब हो गए, जितने वर्ण थे सब हो गए। अब आप लोग इस प्रश्न का उत्तर बताओ कि इसको, इसका उच्चारण स्थान क्या होगा, जल्दी बताओ इसका उच्चारण स्थान क्या होगा। उत्तर आएगा मूर्धा। ठीक, थोड़ा सा छोटा कर लेंगे तो ज्यादा सही रहेगा। ओम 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 एरर है भाई, मूर्धा। ठीक, अगर हम बात करें इसका बताओ उच्चारण स्थान क्या होगा, ह वर्ण का। बहुत अच्छा, इसको बताओ, इस प्रश्न का उत्तर बताओ क्या होगा, इसका बताओ उत्तर डालो। क्वेश्चन नंबर दूसरे वाले का उत्तर बताओ क्या होगा, दूसरे वाले का। चलो एक नंबर का हो गया आपका मूर्धा, दूसरे वाले क्या हो जाएगा, सूत्र लगाओ, अकुह विसर्जनीया नाम कंठ, तो ह का क्या हो जाएगा, कंठ। सभी लोग बता नहीं रहे हो बाबू, बहुत अच्छा, नहीं बताओगे तो हम क्या करेंगे, हमारा क्या लोगे। ढ वर्ण का बताओ क्या होगा, ढ वर्ण का, ढ वर्ण का उच्चारण स्थान क्या होगा तीन नंबर में। थोड़ा फास्ट बताओ उत्तर, या तो हमको स्लो मिल रहा है या आप लोगों को स्लो मिल जा रहा है। हम्म, बहुत सही। अब हम सबका नाम लेंगे। बाबूजी बता दिए कंठ, कल्पना भी बता दी है पिछले क्वेश्चन का, सवितानंद जी का भी आ गया, मनीषा आ गया, सवितानंद, दिलीप, कल्पना फिर से बता दी दूसरे वाले क्वेश्चन का भी, कोमल भी बता दिए हैं, और फिर triple S, four S, five S, triple triple S, ठीक है। चलिए, तो अब इस प्रश्न का उत्तर क्या आ जाएगा, ढ। तो यह ट ठ ड ढ में आएगा, तो ट ठ ड ढ ढ में आएगा तो मूर्धा का हो जाएगा, ऋतुरसाणाम, ऋतुरसाणाम मूर्धा, तो ट ठ ड ढ में आ जाएगा। चौथा क्वेश्चन अगर हम पूछें, जो कई बार क्वेश्चन पूछाता है, इसका बताओ क्या होगा, इसका बताओ, सर आपकी वो आज मिली थी। कौन मिला था बेटा, कौन मिला था, कहाँ मिल गया तुमको, हैं? फिर लाए क्यों नहीं? ओहो, कौन कहाँ तुम खोज के पाई है? देखना कहीं ऐसा न हो जा बिना आधार कार्ड मिलाए ऐसे ना मिला लेना, नहीं फिर पता चला कि गड़बड़े जगह चले जाओगे। तो क्या हो जाएगा इसका, क्या हो जाएगा? दंत हो जाएगा। क्या हो जाएगा? दंत। तो क्या हो जाएगा यहाँ पर? दंती सा यही है, इसको ध्यान देना, दंती सा यह है और तालव्य सा आप जानते हो, इस वाले को बोलते हैं तालव्य सा। यह क्या है? तालव्य है। अब हम कुछ थोड़ा सा और गहराई में उतरेंगे और क्वेश्चन पूछेंगे आप लोगों से जो थोड़ा सा और कठिन हो सकता है, जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो पहले तो ये तो यही पूछ देता है एक ठो, इसका बताओ क्या होगा, जल्दी बताते चलो। <laughs> खोल नहीं, खोल दो, खोल दो, क्या दिक्कत है, सभी लोग बताओ। स हो गया दंती का, बहुत सही। यह श हो गया तालव्य का, बाबू का भी सही है, कल्पना भी सही हो गई। वीणा केवल बस दंत लिख रही हैं, वीणा का नाम अगर वीणा हो जाता तो और सही हो जाता है। क्या बात है, क्या बात है बेटा कि हाँ, अरे कितना नहीं लड्डू फूट रहा है, छेना और पेड़ा अपना फोड़ लेना, लड्डू हमको दे देना है। दंत ओष्ठ, दंतोष्ठ, बहुत सही। इस व का क्या हो जाएगा? दंतोष्ठ हो जाएगा, इसको ध्यान देना। वकारस्य दंतोष्ठम, सूत्र भी ध्यान देना, गुनगुनाते रहो, बोलते रहो, कई बार आएगा, ठीक। इसके बाद आप लोग जो बार बार पूछा जाता है, हाँ इसका पूछा जाता है, इसका बताओ, तब हम सात नंबर लिखेंगे। हाँ बारे गुरु, क्या बात है, क्या बात है, इसका बताओ। अच्युतम केशवम कृष्ण दामोदरम राम नारायणम जानकी वल्लभम। हमको देखो, हम कमेंट सबका नहीं देखते हैं, जिसका हमको कमेंट हम पहले ब्लॉक कर दिए, ब्लॉक कर दिए, हमको तब तक नहीं दिखेगा जब तक उसका सेटिंग में फिर जा करके उसको हटाएंगे नहीं। हमको नहीं पता कि लोग क्या क्या लिख रहे हैं, ठीक। पूरा लोगों का नहीं दिख रहा है, कई लोगों का नहीं दिख रहा है, बस जिसका दिख रहा है उसका मैं बोल रहा हूं। कह रही हैं कि इसका कंट्रास्ट, कंट्रास्ट सुरेश मीणा कह रहे हैं कंट्रास्ट कुछ नहीं। चलो बहुत सही, अभी को गुरुजी बोल दिए कि इसका कंठोष्ठ होगा, ओ दौतौ कंठोष्ठम, ओ औ दोनों का कंठोष्ठ हो जाएगा। क्या हो जाएगा? कंठोष्ठ। एक बार अगर क्वेश्चन ऐसा पूछ लिया गया था, कहीं हम पढ़ रहे थे कि ऐसे कितने वर्ण हैं जिनका दो दो उच्चारण स्थान है, माने दोनों दो दो का जगह का मिक्स आता है, जैसे दंतोष्ठ कंठोष्ठ, ऐसे कर करके कितने वर्ण हैं जिनका मिक्स होकर के आता है, अर्थात अर्थात दो दो के कॉम्बिनेशन में आता है। कितने वर्ण हैं सभी लोग काउंट कीजिए, हम भी काउंट नहीं किए, अभी काउंट कर देते हैं। हाँ बिल्कुल, श्लोक बहुत अच्छा गाते हैं, गाना चाहिए। हरे राम हरे राम राम राम। देखो एक दिन का कहिए से इसको लिखे थे, सुनाए भी थे, और अभी यहाँ पे रखा ही है कि कालिदासो जने जने कंठे कंठे संस्कृतम। एक ठो और लिख के रखे थे, वो कहाँ चला गया? अब इसके लिए एक ठो और प्रॉपर जगह बनाया करेंगे ताकि उसमें रखे रहे करेंगे। अरे कहीं के गुरुआ जी को चूना लपेट रहे हो, हाँ क्या बात है, आओ हमारे यहाँ आ जाओ फिर। ऐसे तो कहीं रोड पे बैठ जाते, हमारा नाम भी लगा के तब भी लोग दे देते। गजब गजब बात है। चलो <clears throat> तो नेक्स्ट वाले क्वेश्चन में हम बात कर रहे हैं कितने हैं, वो अभी हम पूछे थे कितने हैं, कंठ तालु या कंठ ओष्ठ या ऐसे से दो दो मिक्स कर करके कुल कितने वर्ण हैं, कुल कितने वर्ण हैं जिनका दो दो होता है। काउंट करो, सभी लोग काउंट कर रहे हैं, थोड़ा काउंट करके बताओ कितने हैं ऐसे जिसमें दो दो मिलते हैं, जिसमें दो दो मिलते हैं, थोड़ा बताओ। अगर हम एक साइड से प्रारंभ करें, गिनना स्टार्ट करें कि दो दो वाले कौन कौन हैं, तो कौन कौन मिलेगा? अ ई उ री री, ये सब तो मिलेगा नहीं। ए आई ओ औ, चार वर्ण तो इसमें स्वर हो गए, ए आई ओ औ इन सबके दो दो हैं, ठीक। ए आई का ए आई का हो जाता है कंठ, कंठ तालु, और ओ औ का हो जाएगा कंठोष्ठ, यहाँ पे हो जाएगा। एक तो आ जाता है व वर्ण आपका, व वर्ण एक तो ये हो गए, ठीक। और इसके बाद में पंचमाक्षर जितने आते हैं, पंचमाक्षर पांच लोग ये हो गए पंचमाक्षर वाले। और कौन सा है, और कौन सा है? एक तो हो गया ए आई ओ औ, ये चार ठो ए हो गए, एक वकार से दंतोष्ठम वाला हो गया, और पांच ठो हो गए पंचमाक्षर। जैसे अगर पूछ दिया जाए ञ का क्या हो जाएगा तो तालु नासिका, उसके साथ नासिका जोड़ के बताना। और कौन है? प फ ब भ वाले में सब काम बन गया आपका। जितने भी सूत्र और थे सभी लोग जोड़ के बताओ। चार एक पांच पांच दस लोग आ रहे हैं क्या? हमको लग रहा है केवल दस ही है। और जोड़ो। हम्म, हाँ जो भी था, चलो देखते हैं। ठीक, तो क्या मिल गया, कितने मिल गए, काउंट कर लो सभी लोग। देखो एक ए आई ओ औ, इन सबके दो दो होते हैं। जैसे ए आई का लोगे तो हो जाएगा कंठ तालु, कंठ और तालु मिला करके आता है। फिर ओ औ का लोगे तो कंठ ओष्ठ मिला करके आता है। उसके बाद में व का लोगे तो वकार से दंतोष्ठम, दंत और ओष्ठ मिला करके आता है। फिर पंचमाक्षर जो होते हैं वो आता है, कौन पंचमाक्षर का आता है, नासिका के साथ मिक्स होकर आता है। जैसे अगर क ख ग घ ङ ङ की बात करेंगे हम तो कंठ नासिका, च वाले में ञ आता है तो ञ के लिए बात करेंगे तो क्या हो जाएगा, तालु नासिका। फिर ट वाले में ड़ आता है, ड़ के लिए करेंगे तो क्या होगा, मूर्ध मूर्धा मूर्धा नासिका। फिर क्या हो जाएगा? त थ द ध न, तो लित उलसा नाम दंता से न दंत हो जाएगा तो दंत नासिका। प फ ब भ म में म क्या है? म ओष्ठ का होगा तो ओष्ठ नासिका। तो उसके साथ में जोड़ दोगे तो पांच पंचमाक्षर में आ जाएंगे, एक वकार से दंतोष्ठम के लिए आएगा, एक ए आई ओ औ के लिए यहाँ पे चार आ जाएंगे, तो चार एक ई पांच पांच दस वर्ण है। क्या दस वर्ण ऐसे हैं जिनके दो स्थानों को मिक्स कर करके आता है, ठीक, दो स्थान एक साथ वाले वर्णों की संख्या दस मिल रही है, यही है ना? हाँ, इससे ज्यादा होगा नहीं। जाओ ठीक है, बाय बाय। रसगुल्ला खाए लिए, सब बच गया, बाजा बच गया, छुट्टी हो गई, जाओ। अब जो कोई भी वर्ण अगर इसमें से अगर आपको समझ में आता है कि हाँ गुरुजी इस वाले वर्ण का उच्चारण स्थान बताओ, तो हम उसी का बता देते हैं। अब मैं आप लोगों के शुरू के दस क्वेश्चन लूंगा, दस क्वेश्चन आराम आराम से टाइप करोगे, दस क्वेश्चन मैं लूंगा, नाम भी पढ़ूंगा, उसका बता दूंगा इसका उच्चारण स्थान क्या है, फिर जाता हूं। कहाँ कहाँ जाओगे अजी हमें छोड़ के कहाँ जाओगे? जल्दी क्वेश्चन पूछो, क्वेश्चन नहीं पूछ रहे हो। श्रीमन्नारायण नारायण नारायण, भजमन नारायण नारायण नारायण, श्रीमन्नारायण नारायण नारायण। आवारे कहीं के दारू पिला रहे हो गुरुजी को, हाँ ध्यान देना कि गुरु की क्षमा श्राप से भारी, जानते हो कि नहीं? चलो क्वेश्चन किसी के नहीं आ रहा है तो हम ऐसा उम्मीद करते हैं कि सारे क्वेश्चन जो भी उच्चारण स्थान वाले आएंगे वो आप लोग कर लेंगे। जब हम आगे क्वेश्चन करेंगे तो आप लोगों को बता देंगे कि देखो इस क्वेश्चन में क्या पूछा जा रहा है। हाँ, एक बार क्वेश्चन ऐसा भी पूछ लिया जाता था, एक पूछते हैं लरी का बताओ उच्चारण स्थान और एक बताओ ल का उच्चारण स्थान। पहले लरी का बताओ, इसको नंबर एक में रखो, इसको नंबर दो में रखो। एक नंबर का उत्तर बताओ, दो नंबर का उत्तर बताओ, ये बताओ। क्वेश्चन दे दिए गुरुजी, क्वेश्चन दे दिए। कालिदासो जने जने कंठे कंठे संस्कृतम, कालिदासो जने जने कंठे कंठे संस्कृतम, कंठे कंठे संस्कृतम, कंठे कंठे संस्कृतम, कालिदासो जने जने कंठे कंठे संस्कृतम, ग्रामे ग्रामे नगरे नगरे गेहे गेहे संस्कृतम। कोई करा मूर्धन्य तो ऋतु ल सा नाम दंता श्वेता, हाँ श्वेता कर रही है मूर्धा, कहाँ से झूठे ही देख लेते हो। मनीषा भी गलत कर रही हैं, अभी को सही हुआ, चलिए ठीक है, कल्पना का भी सही हो गया, तो दंत हो गया, तो दोनों का दंत होगा, ठीक, हाँ बिल्कुल सही, बहुत अच्छा। अच्छा ये बताओ कि इसमें से कौन सा स्वर है, एक नंबर स्वर है या दो नंबर स्वर है? कौन सा स्वर है, एक नंबर स्वर है या दो नंबर स्वर है? नजरिया मत, नहीं तो बोली भी नहीं आएगी, फिर पढ़ा भी नहीं पाएंगे। अगली लाइन सुनो कि सरला भाषा मधुरा भाषा दिव्य भाषा संस्कृतम, सरला भाषा मधुरा भाषा दिव्य भाषा संस्कृतम। गुरुवर जिह्वा मूल्यस्य जिह्वा मूलम, जो जिह्वा मूली होते हैं उनका जिह्वा मूल होता है। एक लाइन में क्लियर है, जिह्वा मूली को दो वर्ण आते हैं, क और ख के पहले अगर लगा रहेगा अर्ध विसर्ग तभी, तो जिह्वा मूल्यस्य जिह्वा मूलम। और बच्चा जो प फ उसके भाई हैं तो उप उपधमानिया नाम ओष्ठ, उसे उपधमानी का ओष्ठ हो जाता है। अर्थात जो प फ के पहले अगर ऐसे लगा है, चाहे प फ के पहले नहीं लगा रहेगा तो शुद्ध प फ आ जाएगा, जब शुद्ध प फ आएगा तब भी ओष्ठ, और जब उपधमानी के फॉर्म में आएगा तब भी ओष्ठ। ठीक, एक नंबर वाला स्वर है, ध्यान देना, कई बार क्वेश्चन आता है, जो री है वह स्वर है और जो ल है वह व्यंजन है, इसको पकड़ लेना। और री ही एक ऐसा स्वर है जिसका दीर्घ नहीं बनता है। अच्छा किसका, कोई एक वर्ण हमको बताओ जिसका ह्रस्व नहीं बनता है, जिसका ह्रस्व नहीं होता है, कोई एक वर्ण बताओ जिसका ह्रस्व नहीं होता है। कल पढ़ाएंगे हम प्रयत्न, ठीक, नेक्स्ट डे वाले में कल पढ़ाएंगे प्रयत्न, उसके बाद फिर तब तक आगे वाले में देखा जाएगा, कल प्रयत्न पढ़ाएंगे, ध्यान देना। तो बताओ, सरला भाषा मधुरा भाषा दिव्य भाषा संस्कृतम, मुनि जनवाणी कवि जनवाणी प्रिय जनवाणी संस्कृतम, कालिदासो जने जने कंठे कंठे संस्कृतम, ग्रामे ग्रामे नगरे नगरे गेहे गेहे संस्कृतम, कालिदासो जने जने। अब एक ठो बजाने वाला आएंगे, एक ठो बजाता रहेगा तब गाएंगे, अच्छा रहेगा। चलिए ठीक है, तो अभी के लिए बस इतना ही, किसी कुछ और पूछना नहीं है। अब मिलेंगे हम नेक्स्ट डे क्लास में प्रयत्न के साथ में। तो आप लोगों को क्लास कैसा लगा जरूर बताइएगा, ठीक, जरूर बताइएगा सभी लोग, और शेयर कर दीजिएगा, लाइक ना किए हो तो अभी भी लाइक कर दीजिएगा, शर्म नहीं आ रही है आप लोगों को, लाइक भी नहीं कर रहे हैं बिन पैसा का, क्या बताओ। लोग कहते हैं गुरुजी जान दे देंगे, जान क्या दे दोगे, लाइक और शेयर कर ही नहीं रहे हो, जान दे दोगे। चलो आगे देखते हैं। सर्वे भवन्तु सुखिनः सर्वे सन्तु निरामयाः सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मा कश्चित् दुःख भाग् भवेत्। सानंदमानंद वने वसन्तं आनन्दकन्दं हतपापवृन्दं वाराणसीनाथं नाथनाथं श्रीविश्वनाथं शरणं प्रपद्ये। श्रीविश्वनाथं शरणं प्रपद्ये।
क्या आप भी सरकारी शिक्षक बनना चाहते हैं? तो आज ही E-Learning With Durgesh के साथ जुड़कर अपने सपनों को साकार करिए। जी हाँ, यहाँ पे ढेर सारी किताबों का झंझट हुआ खत्म। अब आपको सभी शॉर्ट नोट्स हार्ड कॉपी घर बैठे E-Learning With Durgesh से मिल जाएगी। और इसके साथ आप हमारे ऑनलाइन क्लासेस ज्वाइन करके भी सारी तैयारी कर सकते हैं, क्योंकि अब की बार एक सीट हमारी। ऑनलाइन क्लासेस में practice sheets, model paper, online live और रिकॉर्डेड सेशन और पीडीएफ नोट्स भी। E-Learning With Durgesh का ऐप प्ले स्टोर से डाउनलोड करें और शुरू कीजिए अपनी लर्निंग जर्नी। अधिक जानकारी के लिए कॉल करें 6306344367, 7355179012।